नमस्कार, आज हम रामचंद्र शुक्ल और हिंदी आलोचना विषय पर बात करेंगे। इससे पहले हमने भारतेंदु युग और द्विवेदी युगीन आलोचना साहित्य पर विचार किया। यह आलोचना का तीसरा चरण है, जिसे हम शुक्ल युग भी कहते हैं। हिंदी साहित्य का इतिहास जो रामचंद्र शुक्ल ने लिखा है, उसमें गद्य साहित्य का प्रसार के द्वितीय उत्थान यानी संवत 1950 से 1975, संवत संवत 1950 का मतलब है अठारह सौ तिरानवे ईस्वी और 1975 का मतलब हुआ 1918 ईस्वी। जब संवत में से हम संतावन वर्ष कम कर देते हैं तो वह ईस्वी सन हो जाता है। तो उसके अंतर्गत उन्होंने लिखा है कि जो द्वितीय उत्थान था आलोचना का, जो भारतेंदु के बाद का है, जिसको रामचंद्र शुक्ल ने द्वितीय उत्थान कहा है, उसमें लिखते हैं कि ये सारा जो आलोचना की गई इस द्वितीय उत्थान के अंतर्गत अठारह सौ तिरानवे से उन्नीस सौ अठारह के बीच, इन सारे आलोचना, ये ये जो सारी आलोचनाएँ हैं वो बहिरंग तक ही सीमित रही, यानी किसी रचना के अंतर वस्तु को या उसके मर्म की पहचान करने की कोशिश इन रचनाओं में नहीं दिखती है। वो कहते हैं कि इन रचनाओं के अंतर्गत भाषा के गुण, दोष, रस, अलंकार आदि की जो समीचीनता है, जो रचना में जो वो आए हैं, उसी के बारे में चर्चा होती है, यानी आलोचना एक परंपरागत रूप में ही रहती है। स्थायी साहित्य में परिगणित होने वाली समालोचना, जिसमें कवि की अंतर्वृत्ति का सूक्ष्म व्यवच्छेद होता है, उसकी मानसिक प्रवृत्ति की विशेषताएं दिखाई जाती हैं, बहुत कम दिखाई पड़ती है। कहने का अर्थ कि रचनाकार की अंतः जो प्रवृत्ति है, उसकी जो अंतर्वस्तु है या रचना का जो मर्म है, उसके बारे में बहुत कम विचार हुआ है। सिर्फ ये विचार हुआ है कि इसमें काव्य गुण है, इसमें रस है, अलंकार है, जिसे रामचंद्र शुक्ल महत्वपूर्ण नहीं मानते। आगे गद्य साहित्य के तृतीय उत्थान के अंतर्गत समालोचना के विकास पर लिखते हुए उन्होंने कवियों की अंतः प्रवृत्ति के छानबीन की बात फिर से कही और बहुत ही शिष्टता और विनम्रता से यह बात कही कि ऐसी आलोचना मैंने की है। रामचंद्र शुक्ल ने यह लिखा। आगे उन्होंने लिखा कि इस इतिहास लेखक ने तुलसी, सूर और जायसी पर विस्तृत समीक्षाएं लिखी, जिसमें से प्रथम गोस्वामी तुलसीदास के नाम से पुस्तकाकार रूप में छपी है और शेष दो क्रमशः भ्रमर भ्रमर गीत सार और जायसी ग्रंथावली की भूमिका के रूप में है। हम जानते हैं कि भ्रमर गीत सार और जायसी ग्रंथावली की विस्तृत भूमिका रामचंद्र शुक्ल ने की और जिसके अंतर्गत उन्होंने सूरदास और जायसी जैसे कवियों का विश्लेषण किया है। किसी कवि या पुस्तक के गुण दोष या सूक्ष्म विशेषताएँ दिखाने के लिए एक दूसरी पुस्तक तैयार करने की चाल हमारे यहाँ न थी। मतलब वो कहते हैं कि पहले जो है हमारे यहाँ सिर्फ गुण दोष दर्शन ही आलोचना के केंद्र में था। सूक्ष्म विशेषताएँ दिखाने के लिए एक रचना के लिए दूसरी रचना, यानी रचना के बाद आलोचना की किताब के आने की जो चलन थी वह हिंदी साहित्य में उस समय तक नहीं थी। गुण दोष से आगे बढ़कर कवियों की विशेषताओं और उनकी अंतः प्रवृत्ति की छानबीन रामचंद्र शुक्ल ने की और तृतीय उत्थान में यह ध्यान दिया कि वह समूचे भारतीय साहित्य का एक तरह से आधुनिकीकरण कर सके। रामचंद्र शुक्ल की रचना के द्वारा हिंदी में समालोचना के एक नए युग की शुरुआत होती है। रामचंद्र शुक्ल के अध्ययन का क्षेत्र बेहद विस्तृत था और यही कारण था कि उनकी जो मान्यताएँ थीं वह जितनी भारतीय काव्यशास्त्र और भारतीय पारंपरिक साहित्य से परिचित दिखाई पड़ती हैं, उतनी ही वो अपने समय के पश्चिमी साहित्य और उन सिद्धांतों से, पश्चिमी साहित्यिक सिद्धांतों से भी प्रभावित थे, उसके जानकार थे। रामचंद्र शुक्ल ने एडिसन का एक रचना था, एक की रचना थी एसे ऑन इमेजिनेशन, उसका कल्पना का आनंद नाम से अनुवाद किया। सर टी माधव राव की किताब थी माइनर हिंट्स, जिसका राज्य प्रबंध शिक्षा के नाम से अनुवाद किया। मेगास्थनीज जो भारत आया था उसका जो भारत विवरण था उसका अनुवाद किया उन्होंने। रखाल दास बंदोपाध्याय का एक उपन्यास था शशांक, उसका अनुवाद किया हिंदी में। एडविन आर्नल्ड थे जिन्होंने लाइट ऑफ एशिया उनकी रचना है, उसका पद्यबद्ध रचना मतलब कविता कविता के रूप में, पद्य के रूप में अनुवाद किया रामचंद्र शुक्ल ने बुद्ध चरित के नाम से। और ये माना जाता है कि रामचंद्र शुक्ल की जो सोच थी, जो उसके विचार थे, उसको सबसे ज़्यादा प्रभावित जिसने किया वह जर्मनी के बहुत बड़े एक एक प्राणी तत्ववेत्ता थे जिनका नाम हैकल था। उनकी पुस्तक थी रिडल ऑफ द यूनिवर्स, जिसका अनुवाद रामचंद्र शुक्ल ने विश्व प्रपंच के नाम से किया।
और इन सारी किताबों की जिसके भी उन्होंने, जिसका भी उन्होंने अनुवाद किया, उसके विस्तृत भूमिका लिखी है। आप यह समझिए कि विश्व प्रपंच जो किताब है, उसको अनुवाद करने के बाद उसकी 155 पेज की भूमिका रामचंद्र शुक्ल ने लिखी है। और इसको पढ़ते हुए जो भूमिका उन्होंने लिखी है, उसको पढ़ते हुए आपको पता चलेगा कि भौतिक विज्ञान, दर्शन और मनोविज्ञान का गहरा अध्ययन रामचंद्र शुक्ल के पास था और जिसका प्रयोग वो अपने साहित्य सिद्धांतों को पुनर्निर्मित करने में लगाते हैं। उसी तरह से उन्होंने और भी बहुत सारे काम किए, जैसे शुद्ध, बिल्कुल राजनीतिक तथा आर्थिक निबंध लिखे। और ये एक मतलब है कि हिंदुस्तान रिव्यू में what is India to do 1903 या 1904 में लिखा। हिंदी एंड मुसलमान्स एक लीडर न्यूज़पेपर आता था, पत्रिका आती थी, उसमें लिखा 1917 में non cooperation and the non mercantile classes. 1921 में गांधी जी के आर्थिक पक्ष जो थे असहयोग आंदोलन उसकी बल्कि आलोचना की और इस कहा जाता है कि इस लेख की काफ़ी चर्चा रही। इसी तरह से संपादन किया हिंदी शब्द सागर का, उसमें भूमिका उन्होंने लिखी, जिसकी भूमिका फिर हिंदी साहित्य के इतिहास के नाम से छप कर आई। इस कोश में हिंदी शब्द सागर में जो तिरानवे हज़ार एक सौ पंद्रह शब्दों पर शुक्ल ने विचार किया और विचार करने का मतलब है कि उस अर्थ तो उसका सिर्फ अर्थ करना नहीं था उस शब्द का, बल्कि उसका वैज्ञानिक विवेचन किया इन शब्दों का, वो कहाँ से आया, कैसे शब्द परिवर्तित होकर उसने रूप लिया, क्यों ऐसा हो गया। और इस ये तभी हो सकता है जब उसकी, उसका गंभीर जानकारी आपके पास हो। इसलिए आप देखेंगे कि हिंदी शब्द सागर की भूमिका में जिसका सबसे ज़्यादा धन्यवाद ज्ञापन किया है श्याम सुंदर दास ने, वह रामचंद्र शुक्ल का किया है। रामचंद्र शुक्ल की जो मान्यताएँ थी वह ज़्यादा उनके द्वारा, वो ज़्यादातर किसी न किसी रचना पर आधारित थी। उनकी जो काव्यशास्त्रीय मान्यताएँ भी थीं, मतलब सैद्धांतिक और व्यावहारिक दो तरह की आलोचना होती है और दो तरह की आलोचना रामचंद्र शुक्ल ने की। सैद्धांतिक आलोचना वह आलोचना थी जिसमें वह यह बताते हैं कि इसमें वो अपने वो काव्य से संबंधित मान्यताओं को स्थापित करते हैं या बताने की कोशिश करते हैं, जैसे कविता क्या है, भाव क्या होता है, रस क्या होता है, है ना, मतलब रस दशा क्या है। और व्यावहारिक आलोचना वो है जहाँ उन्होंने किसी कवि और उसकी रचनाओं के आधार पर उनकी, उनका, उनकी आलोचना की है, वो व्यावहारिक आलोचना है। जैसे सूरदास पे जो उन्होंने लिखा, जायसी पे जो उन्होंने लिखा, तुलसीदास पे जो उन्होंने लिखा, यह उनकी व्यावहारिक आलोचना है।
एक जो उनकी काव्य संबंधी मान्यताएँ हैं, जो बहुत प्रमुखता से इस पर विचार किया जाता है और जिसे बीए के विद्यार्थियों को पढ़ना भी है, जिसमें उनको सिर्फ रामचंद्र शुक्ल की काव्य संबंधी मान्यताओं को पढ़ना है। तो रामचंद्र शुक्ल जो है कविता का उद्देश्य जिसको मानते थे, जिन्होंने लिखा है, उन्होंने लिखा है कि कविता का उद्देश्य हृदय को लोक सामान्य की भावभूमि पर पहुंचा देना है। मतलब हृदय को, यानी जो सहृदय है, मतलब जो पाठक है, जो पढ़ रहा है, जो कविता से गुजर रहा है, वह लोक सामान्य की भावभूमि पर पहुँच जाए। मतलब उसमें और लोगों के बीच में, यानी जिसके बारे में रचना लिखी गई है, उसमें कोई फ़र्क नहीं हो, मतलब सब एक ही धरातल पर आ जाएं और बाहरी जितने तरह का भेद होता है लोगों में, जाति के आधार पर, वर्ण के आधार पर, वेशभूषा के आधार पर, आर्थिक आधार पर, वो सब मिट जाए और सभी लोग एक सामान्य भूमि पर पहुंच जाएं। लोक सामान्य शब्द से शुक्ल जी की साहित्य संबंधी जो धारणा है वो बिल्कुल चिपकी हुई है। और अब देखेंगे कि वह बार बार लोक सामान्य की, लोक की, जनता की, शिक्षित जनता की बात करते हैं। उनका एक बहुत प्रसिद्ध लेख है कविता क्या है, जिसमें उन्होंने कविता पर विचार किया है और ये लिखा है कि कविता जो है वह कार्य में, कर्म में प्रवृत्ति को बढ़ाती है। वह कर्म पक्ष को बहुत महत्व देते थे। वैसा साहित्य जो आपको कर्म से विमुख न करे बल्कि कर्म में प्रवृत्त करे। और ये तब होता है जब साहित्य जो होता है बहुत मार्मिक बन पड़ता है, जब वो पाठक के मर्म को छू लेता है। जैसे उन्होंने एक उदाहरण दिया और बताया कि मान लीजिए कि देश में अकाल और दरिद्रता का आलम है, माहौल है, यानी अकाल पड़ रहा है, लोग बेहद गरीब हैं, बहुत कष्ट में जी रहे हैं, और ये उनको बता दिया जाता है कि ये जो है ये दूसरे देश की वजह से है या वो इंग्लैंड की वजह से है कि जो वो पैदा करते हैं वो ब्रिटेन चला जाता है, वो सारा लगान वगैरह लूट कर इंग्लैंड ले जा रहा है। तो जब ये सूचना आपको मिलेगी, वो कहते हैं, तो वो उतना आपको प्रभावित नहीं कर पाएंगी जितना कि इस विषय पर लिखी हुई कोई कहानी या कोई उपन्यास प्रभावित कर सकता है। उन्होंने इस बात को विश्लेषित करते हुए ये कहा कि जब कविता में अकाल का जब चित्रण होगा और अकाल का एकदम भीषण दृश्य दिखाया जाए कि अकाल पड़ने के बाद क्या किस तरह की स्थिति होती है, भूख से तड़पता हुआ कोई बच्चा है जिसके पास बैठी हुई उसकी असहाय माँ जो है वह चित्कार कर रही है, या भूख की वजह से बिल्कुल अस्थि पंजर सारी हड्डियाँ दिख रही हों तो उससे आपके मन में क्रोध उत्पन्न हो सकता है, करुणा उत्पन्न हो सकती है और उससे आप एक संकल्प ले सकते हैं कि जो ये दूसरा देश है, जो हमारी बर्बादी, इस अकाल और इस त्रासदी का कारण है, हम उसको, हम उससे लड़ेंगे या उसको अपने देश से बाहर निकाल फेंकेंगे। तो ये जो कहते हैं कि ये जो काम है, यह कविता ही कर सकती है और कविता मनुष्य के हृदय को उन्नत करती है, मनुष्यता की प्रवृत्ति की रक्षा करती है, कृत्रिमता से बचाती है। जो हम एक कृत्रिम दुनिया में, इसीलिए रामचंद्र शुक्ल ने कहा कि जैसे जैसे सभ्यता का विकास होता जाएगा, कविता की ज़रूरत जो है वो बढ़ती जाएगी। और अंततः वो ये, वो ये कहते हैं कि कविता क्या है, तो ये लिखते हुए कहते हैं जो बहुत प्रसिद्ध है कि जिस प्रकार आत्मा की मुक्ता अवस्था ज्ञान दशा कहलाती है, उसी प्रकार हृदय की मुक्ता अवस्था रस दशा कहलाती है। हृदय की इसी मुक्ति की साधना के लिए मनुष्य की वाणी जो शब्द संधान करती आई है उसे कविता कहते हैं। कहने का मतलब है कि हृदय की मुक्ता अवस्था की बात वो कहते हैं। तो हृदय की मुक्तावस्था होने से क्या होगा कि मनुष्य का जो हृदय है वो स्वार्थ संबंधों के संकुचित जो दायरा है उससे वो बाहर निकल जाता है। और यह काम जो है कविता ही कर सकती है, ऐसा रामचंद्र शुक्ल कहते हैं कि जब स्वार्थ संबंधों का जो संकुचित दायरा है जिसमें हम जीते हैं उससे बाहर निकलकर हमें लोक सामान्य की भावभूमि पर लेकर जाती है और वहाँ पर जो दुनिया है उसके जो नाना रूप हैं, उसके अनेक रूप हैं, उसके मार्मिक स्वरूप का मनुष्य जो है वह साक्षात्कार करता है और उसके हृदय में शुद्ध अनुभूतियों का संचार होता है, जिसमें किसी भी तरह के स्वार्थ या ईर्ष्या का लेश मात्र भी लेश मात्र भी स्पर्श नहीं होता है। और वो लिखते हैं कि इसी भूमि पर पहुँचे हुए मनुष्य को कुछ काल के लिए अपना पता नहीं रहता। मतलब अगर आप स्वार्थ संबंधों के संकुचित मंडल से निकलकर लोक सामान्य की भावभूमि पर आ जाते हैं तो उसके बाद जब आप इस भूमि पर लोक सामान्य की भावभूमि पर पहुँच जाते हैं तो यहाँ पर पहुँचे हुए मनुष्य को कुछ समय के लिए अपना पता नहीं रहता। वह अनुभूति जो उस समय उसको हो रही होती है वो सबकी अनुभूति हो सकती है। मतलब साधारणीकरण का जो सिद्धांत और जिसकी बात रामचंद्र शुक्ल कहते हैं वो यही बात है। और जिसे रामचंद्र शुक्ल हृदय की मुक्तावस्था बताते हैं, असल में वह मुक्तावस्था हमारे आत्मा का एक लोकोन्मुखी आत्मविस्तार है, जिसके द्वारा हम स्वार्थ संबंधों के संकुचित दायरे से निकलकर लोक सामान्य की भावभूमि पर पहुँच जाते हैं। तो ये जो है कविता संबंधी उनकी मान्यताएँ हैं और भी मान्यताएँ हैं जो अभी आगे के चर्चा के क्रम में हम इसको स्पष्ट रूप से समझ पाएँगे। फिर रामचंद्र शुक्ल ने जो उनके सिद्धांतिक जो आलोचना है उसका एक दूसरा पक्ष है, इसमें उन्होंने भाव पर विचार किया। शुक्ल जी ने व्यक्ति धर्म के स्थान पर लोक धर्म को श्रेष्ठ बताया और उन्होंने साहित्य में जीवन और जीवन को साहित्य में प्रतिष्ठित किया। ऐसा माना जाता है कि उन्होंने साहित्य में जीवन को और जीवन में साहित्य को प्रतिष्ठित किया या ऐसा करने की कोशिश उन्होंने, एक सफल कोशिश उन्होंने की। भाव आदि की उन्होंने आधुनिक दृष्टि से व्याख्या की और ये कहा कि भाव जो है वह मनुष्य के वेग युक्त अवस्था विशेष है। कि भाव जो है जब हमारे मन में आता है तब एक वेग जो है हमारे मन में पैदा होता है। और रामचंद्र शुक्ल जिसे भाव कहते हैं उसमें बोध, अनुभूति और प्रवृत्ति तीनों मौजूद है। कि बोध जिसका हो, अनुभूति जिसका हो, और उससे मिलकर हम किस तरह प्रवृत्त होते हैं। भाव की परिभाषा करते हुए रामचंद्र शुक्ल ने लिखा कि प्रत्यय बोध, अनुभूति और वेग युक्त प्रवृत्ति, इन तीनों के गूढ़ संश्लेष का नाम भाव है। थोड़ा मुश्किल है पर इतना भी नहीं। प्रत्यय बोध यानी एक विचार जिसको हम किसी काव्य रचना या किसी वस्तु को देखने के बाद जो हमारे में पैदा होता है, हम एक विचार करते हैं। अनुभूति जो अपनी स्वयं की अनुभूति होती है, और वेग युक्त प्रवृत्ति, इन तीनों के गूढ़ संश्लेष का नाम भाव है। जब ये तीनों चीज़ें मिलती हैं तो भाव का जो है वो निर्मित निर्मित होता है। वो मानते हैं कि भाव की प्रतिष्ठा से लोगों को कर्म क्षेत्र का, लोगों के कर्म क्षेत्र का विस्तार बढ़ जाता है। क्योंकि काव्य में भी भावों को ही अभिव्यक्त किया जाता है, इसलिए उससे भी कर्म क्षेत्र में प्रवृत्त होने में मदद मिलती है। यानी कि भावों का ही निरूपण जो कविता में कवि करता है तो उससे क्या होता है कि वो आपको कर्म क्षेत्र से में प्रवृत्त करता है। जैसा मैंने पहले भी कहा कि वो विमुख नहीं करता है। यही वह आधार है जिस पर रामचंद्र शुक्ल के काव्य में, रामचंद्र शुक्ल का जो, की जो मान्यता है, रामचंद्र शुक्ल की जो मान्यता है, लोक मंगल के आदर्श की वो प्रतिष्ठा करते हैं और काव्य को सामाजिक चेतना के उत्तरदायित्व से युक्त करते हैं।
रस दशा के बारे में भी उन्होंने विचार किया। ऐसे ही उन्होंने रसदशा पर विचार किया, जिसमें उन्होंने कहा कि हृदय की मुक्तावस्था जो है वो रसदशा कहलाती है। यानी इसी संबंध में उन्होंने लिखा कि मुक्त हृदय मनुष्य जो है अपनी सत्ता को लोक सत्ता में लीन किए रहता है। अगर जो मुक्त हृदय है, यानी कविता का लक्ष्य जो है मनुष्य को व्यष्टि से समष्टि में लीन करता है। इसी क्रम में वह रस दशा को, रस दशा को स्पष्ट करते हुए लिखते हैं, लोक हृदय में हृदय के लीन होने की दशा का नाम रस दशा है। जैसे हृदय की मुक्तावस्था को भी उन्होंने रस दशा कहा और कहा कि स्वार्थ के संकुचित घेरे से निकलकर जब हम लोक सामान्य भूमि पर पहुँचते हैं, यानी सामान्य भावभूमि पर पहुँचते हैं, तो हमें रस दशा का निर्माण होता है। वो ये, वही बात वो यहाँ भी कह रहे हैं कि लोक हृदय में हृदय के लीन होने की दशा का नाम रस दशा है। अर्थात कविता जीवन से पलायन नहीं है, बल्कि वह आपको कर्मण्य बनाती है या कर्मण्य बनने की प्रेरणा देती है। प्रेम और करुणा संबंधी विवेचना भारतीय शास्त्र को रामचंद्र शुक्ल की देन है। उनकी इस विवेचना का प्रभाव उनके काव्य चिंतन और उनकी व्यापार व्यवहारिक समीक्षा पर अत्यंत व्यापक एवं गंभीर रूप से पड़ा है। करुणा का संबंध उन्होंने साधनावस्था से जोड़ा और प्रेम का सिद्धावस्था से। दोनों भाव मंगल का विधान करते हैं, वैसा मानते हैं, लेकिन करुणा की प्रवृत्ति जो है वह रक्षा करने की ओर होती है, जबकि प्रेम की प्रवृत्ति जो होती है वह रंजन की ओर होती है। और इसीलिए वो करुणा की अभिव्यक्ति के लिए प्रबंध काव्य के बहुत आग्रही हैं, क्योंकि करुणा की सृष्टि के लिए एक मुकम्मल, एक पूरे संपूर्ण कथा का होना ज़रूरी है। इसीलिए उन्होंने देखा कि करुणा प्रेरित प्रयत्नों की सफलता के बाद प्रेम का अवकाश जो है उनको रामायण में दिखाई पड़ता है। वो रामायण का उदाहरण देते हुए लिखते हैं कि लोक के प्रति जब करुणा सफल हो जाती है, लोक जब पीड़ा और विघ्न बाधा से मुक्त हो जाता है, तब राम राज्य में जाकर लोक के प्रति प्रेम प्रवर्तन का, प्रजा के रंजन का, उसके अधिकाधिक सुख के विधान का अवकाश मिलता है। अब मतलब रामचंद्र शुक्ल के शब्दों में जो प्रेम के बाद जो करुणा वाला पक्ष है उसके बाद ही रंजन वाला पक्ष जो है वो आता है। अब आनंद के सिद्धावस्था के का चित्रण करने वाली रचनाओं का बीज जो है, बीज भाव जो है वो प्रेम को मानते हैं और कहते थे प्रेम के दो पक्ष हैं, एक है रंजन, दूसरा है पालन। रंजन का संबंध जो है वो श्रृंगार से है और पालन का संबंध जो वात्सल्य से है, मतलब जो उन्होंने सूरदास के यहाँ देखा और इसके आधार पर सूरदास के बारे में की, की चर्चा की।
ऐसे ही उन्होंने कल्पना के महत्व को भी प्रतिपादित किया अपने सैद्धांतिक आलोचना के क्रम में। उन्होंने कहा कि जो वस्तु हमसे अलग है, कल्पना क्या है? लिखा कि जो वस्तु हमसे अलग है, हमसे दूर प्रतीत होती है, उसकी मूर्ति मन में लाकर उसके सामीप्य का अनुभव करना ही उपासना है। साहित्य वाले इसी को भावना कहते हैं और आजकल लोग कल्पना। शुक्ल जी के अनुसार कल्पना जिस समय पर लाई जाए वह आभ्यंतर प्रभाव साम्य पर आधारित होनी चाहिए। प्रस्तुत और अप्रस्तुत संबंधों, जो पदार्थों का जो संबंध है वह मार्मिक और घनिष्ठ होना चाहिए। मतलब जो अप्रस्तुत जिन वस्तुओं को आप कविता में लेकर आ रहे हैं उसको जब आप लेकर आएँ तो वो बनावटी नहीं लगना चाहिए। जैसे उन्होंने कहा कि मुख यदि कमल के समान कहा जाता है तो इसलिए कि सुंदर मुख देखने से हमारे मन पर वैसा ही प्रभाव पड़ता है जैसा कि कमल देखने से। अब मन पर पड़ने वाले इसी प्रभाव समानता को शुक्ल जी आभ्यंतर प्रभाव साम्य कहते हैं, जिनमें दिखलाई पड़ा उन कविता की उन्होंने खूब प्रशंसा की। रामचंद्र शुक्ल ने समीक्षा का जो सिद्धांत विकसित किया वह किसी न किसी साहित्य रचनाओं के आधार पर ही विकसित किया, इसलिए उनकी सैद्धांतिक और व्यावहारिक जो आलोचना है उसमें बहुत फर्क दिखाई नहीं पड़ता है। आ, जैसे आप देखें कि जो समर्थ आलोचक होता है वह प्राचीन साहित्य की अपने युग के अनुकूल व्याख्या करता है और उसे अपने युग में प्रासंगिक बनाता है। समकालीन साहित्यिक रचनाकारों को वह अपनी आलोचना से प्रभावित करता है, जैसे तुलसी, जायसी और सूरदास हिंदी के जो कवि हैं, या कालिदास, भवभूति और वाल्मीकि संस्कृत के कवि हैं, रामचंद्र शुक्ल को बेहद प्रिय हैं और उनके काव्य चिंतन की प्रणाली को विकसित करने में इन कवियों का लगातार योगदान रहा है। अपने आलोचना में उन्होंने करुणा और प्रेम का विशद वर्णन किया और आनंद की साधना अवस्था और सिद्धावस्था की कल्पना की, काव्य में लोक मंगल का महत्व यह समझाने की कोशिश की। वो अपने सब प्रिय कवियों की व्याख्या इसी दृष्टि से करते हैं। भक्ति की लौकिक व्याख्या की तुलसीदास, सूरदास और जायसी के संबंध में। सूरदास को प्रेम का जिसके अंतर्गत पालन और रंजन का भाव है, और तुलसीदास को करुणा का जिसके अंदर लोक रक्षा का भाव आता है, इन लोगों, इन दोनों की, इन दोनों को श्रेष्ठ कवि माना, मतलब प्रेम का कवि माना सूरदास को और करुणा का कवि तुलसीदास को माना। तो जब वो अपने व्यावहारिक आलोचना पर आते हैं तब हम देखते हैं कि सूरदास की आलोचना जब वो करते हैं तो वो कहते हैं कि जब हम सूरदास के काव्य को देखते हैं तो सूरदास के काव्य में जो केंद्रीय तत्व है वो है प्रेम, और कहते हैं इसी प्रेम को अपने काव्य विषय का, अपने काव्य का विषय चुनने के कारण सूरदास आनंद की साधना या प्रयत्न अवस्था के नहीं, सिद्धावस्था के कवि हैं। मतलब कोई ऐसा नहीं है कि जब वो प्रेम के बारे में लिख रहे हैं तो बहुत आसान कोई बात, मतलब बहुत अगंभीर तरीके से लिख रहे हैं। उनकी कविता को देखते हुए लगता है कि वो बेहद गंभीर कवि हैं, इसलिए वो बिल्कुल सिद्धावस्था के कवि महसूस होते हैं। और कृष्ण के चरित्र में भी जो करुणा के भावों के प्रसार का अवकाश था, वो कहते हैं कि सूरदास की प्रवृत्ति उसमें रमी नहीं है। इसीलिए सूरदास के उत्कृष्ट स्थल सूर सागर के उत्कृष्ट स्थल वो उन जगहों को मानते हैं जहाँ कवि ने बाल कृष्ण की लीलाओं और गोपियों के संयोग श्रृंगार का वर्णन किया। वो कहते हैं कि बाल लीला वर्णन में सूर की काव्य की उत्कृष्टता का जो रहस्य है, वह स्वाभाविकता है कि वो जिस स्वाभाविकता से, जिस सहजता से उसका वर्णन करते हैं, यह तुलसी, यह यह सूरदास की काव्य प्रतिभा और क्षम, क्षमता का द्योतक है। और यह कहाँ घटित होता है? यह लोक सामान्य की भावभूमि पर घटित होता है, यानी जहाँ पर सब लोग आ जा सकते हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि सूरदास और गोपियों या की जो गोपियाँ हैं, जो उनका कृष्ण के प्रति प्रेम है या बाल कृष्ण की जो लीलाएँ हैं, वो किसी पारलौकिक या दूसरे किसी लोक पर घटित होता है। वो कहते हैं, इसी क्रम में वो कहते हैं कि सूरदास के काव्य की मार्मिकता की दूसरी वजह जो है, वह कृष्ण लीलाओं का जो क्षेत्र है, वो प्रकृति का विस्तृत प्रांगण है। और प्रकृति जो है, रामचंद्र शुक्ल के बेहद पसंदीदा चीज़ है। वो अगर प्रकृति वर्णन के मतलब वास्तविक प्रकृति वर्णन के बहुत हिमायती हैं रामचंद्र शुक्ल। और वो कहते हैं इसलिए कि जो लीलाएँ घटित होती हैं, कृष्ण की लीलाएँ, वह घर के किसी कोने में नहीं होती हैं, बल्कि प्रकृति के एक विशाल प्रांगण में होता है। और वह कहते हैं कि ये दूसरी मुख्य वजह है कि सूरदास की कविता जो है, इसी वजह से महान है, इसी वजह से महत्वपूर्ण है। और वो ये भी कहते हैं कि जो गोप और जीवन है, जो गोप जीवन जिससे प्रभावित होता है, सूरदास के काव्य को पढ़ते हुए हम प्रभावित होते हैं, उसका भी कारण यही है कि ये लोग प्रकृति के विस्तृत क्षेत्र में विचरने के लिए सबसे अधिक अवकाश प्रदान करते हैं। रामचंद्र शुक्ल ने सूरदास के विवेचन के क्रम में कमाल की बात कही और लिखा कि सच्चा प्रेम जो है, सच्चा प्रेम साहचर्य जनित होता है, यानी साथ रहने से सच्चे, सच्चा प्रेम जो है वो पैदा होता है। उन्होंने लिखा, सच्चा प्रेम साहचर्य जनित होता है, आकस्मिक आकस्मिक या दुर्घटना के रूप में नहीं। शुक्ल जी की यह मान्यता सूर के प्रेम लीला वर्णन पर आधारित है और जो आज भी बिल्कुल सही साबित हो सकता है। सूरदास जब कृष्ण को देवीय शक्ति से भरपूर दिखाने की कोशिश करते हैं, तब रामचंद्र शुक्ल कहते हैं कि तब वो दूर की कौड़ी को पास लाने की कोशिश करने लगते हैं और प्रत्यक्ष जगत की जो प्रस्तुत उपमाएँ थीं, वस्तुएँ थीं, उसकी अनदेखी करने लगते हैं और असाधारण वस्तुओं को लेकर उपमान की माला पिरोने लगते हैं। और इस जगह पर ही जो सूरदास है, उनकी, उस, उनकी कविता की, सूरदास की कविता की रामचंद्र शुक्ल जो है आलोचना करते हैं। वो कहते हैं कि सहज और स्वाभाविक उक्तियाँ जो हैं सूरदास के काव्य की ताकत है और वो अलंकृत नहीं होने पर भी मार्मिक व्यंजना करती हैं। इसका एक उदाहरण देते हुए सूरदास ने लिखा, ए, रामचंद्र शुक्ल ने लिखा, एक पंक्ति के हवाले से बात कही कि नंद ब्रज लीजे ठोकी बजाए। रामचंद्र शुक्ल लिखते हैं कि ठोकी बजाय में कितनी व्यंजना है। तुम अपना ब्रज अच्छी तरह संभालो, तुम्हें इसका गहरा लोभ है, मैं जाती हूँ। एक एक वाक्य के साथ हृदय लिपटा हुआ आता है। एक वाक्य दो दो तीन तीन भावों से लदा हुआ है। इसे भाव सबलता कहें या भाव पंचामृत, क्योंकि एक ही वाक्य नंद ब्रज लीजे ठोकी बजाय में कुछ निर्वेद, कुछ तिरस्कार और कुछ अमर्ष, इन तीनों की मिश्र व्यंजना जिसे सबलता ही कहने से संतोष नहीं होता, पाई जाती है। कहने का अर्थ है कि रामचंद्र शुक्ल जो है तुल सूर की उस व्यंजना शक्ति के कायल हैं जो उनकी भाषा के बिल्कुल सहज और स्वाभाविक भाषा के माध्यम से सामने आता है। रामचंद्र शुक्ल के जो प्रिय कवि हैं वह हैं तुलसीदास। तुलसी ने कि तुलसी ने रामचंद्र शुक्ल के आलोचनात्मक जो मानदंड है उसके निर्माण में सहयोग दिया। और यह निर्णय करना कठिन है कि तुलसीदास ने रामचंद्र शुक्ल के आलोचनात्मक प्रतिमानों या मानदंडों को निर्मित किया या रामचंद्र शुक्ल के जो आलोचकीय प्रतिमान थे उस पर तुलसीदास खरे उतरते गए। रामचंद्र शुक्ल तुलसीदास के काव्य के माध्यम से, उसके साहित्य के माध्यम से यह दिखाते हैं कि कैसे तुलसीदास जो हैं भारतीय साहित्य के, हिंदी साहित्य के सबसे प्रमुख कवि हैं। और प्रबंधकार की जो कसौटी है, रामचंद्र शुक्ल शुक्ल जो है वो मानते थे कि वो प्रसंगों की पहचान, मार्मिक प्रसंगों की पहचान और जीवन की विविधता का व्यापक रूप में चित्रण करने वाला कवि ही जो है वो महान कवि हो सकता है। लिखा रामचंद्र शुक्ल ने कि हिंदी के कवियों में इस प्रकार की सर्वांगपूर्ण भावुकता हमारे गोस्वामी जी में है, जिसके प्रभाव से रामचरितमानस उत्तरी भारत की सारी जनता के गले की हार हो रहा है। कह रहे हैं कि ये यही वजह है कि वो मार्मिक प्रसंगों की पहचान कर पाते हैं और जो विविधतापूर्ण जीवन है मनुष्य का, उसका व्यापक चित्रण रामचरितमानस में हुआ है। रामचंद्र शुक्ल ने तुलसीदास की लोकप्रियता और महानता की व्याख्या की, उन कारणों को स्पष्ट किया जिसके कारण उनका काव्य लोकप्रिय और महान था। रामचंद्र शुक्ल ने तुलसी को अपने काव्य, अपने युग बोध और अपने युग की भाषा में व्याख्यायित किया, उसके युग के अनुकूल पुनर्व्याख्या की। तुलसीदास को आधुनिक जीवन के लिए संदर्भवान बनाया।
मर्म जैसे वो कहते हैं कि जो मर्म स्पर्शी जो स्थल हैं रामचरितमानस में खुद खूब खूब हैं और इस वजह से जनता जो है, जो पाठक जो हैं, उसको स्रोत, श्रोता जो हैं, वह जुड़ते चले जाते हैं। वो कहते हैं कि देखिए और मार्मिक स्थल भी हैं और दूसरे साथ वो मार्मिक स्थल जो हैं वो आपको कर्म क्षेत्र में उतरने की प्रेरणा देते हैं। और जैसे वो कहते हैं राम का जो वनागमन है, जब वो राम पत्नी नवविवाहिता सीता और छोटे भाई लक्ष्मण के साथ जब घर से निकलते हैं और वन जाने के लिए प्रस्थान करते हैं तो रामचंद्र शुक्ल लिखते हैं कि एक छोटे एक सुंदर राजकुमार के छोटे भाई और स्त्री को लेकर घर से निकलने और वन वन फिरने से अधिक मर्मस्पर्शी दृश्य क्या हो सकता है। पर यह जो राम का जो करुणा से भरा हुआ रूप है, यह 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 राम के कर्म क्षेत्र में उतरने का बिल्कुल शुरुआती रूप है। रामचंद्र शुक्ल ये मानते हैं कि रामचरितमानस एक ऐसा महाकाव्य है जिसमें करुणा का सम्यक प्रसार दिखाई पड़ता है, जिसके, जिसमें जीवन अपनी संपूर्ण विविधता में अंकित हुआ है। लोक मंगल की जो प्रतिष्ठा है वह नाना विषय, विषम परिस्थितियों के बीच उनके परिणति के रूप में होती है कि बहुत विषम परिस्थिति होती है, उसके बावजूद जो राम के जीवन का लक्ष्य है और तुलसीदास की कविता का जो लक्ष्य है वह लोक मंगल की जो प्रतिष्ठा अंततः होती ही है। सामाजिक मर्यादाओं का पालन हुआ है, संकोच, विनम्रता और इस सामाजिक जो आदर्श है उसका भी निरूपण मानस में हुआ है। मानस के जो राम हैं वो सद, सारे सद्गुणों से युक्त लोक रक्षा में प्रवृत्त एक प्रभावशाली नायक हैं। सीता राम के साथ बीहड़ पथ पर चलने वाली साधारण स्त्री हो गई हैं और मानस के लोक मंगल भाव को खोज कर उसके अपने युग के अनुरूप रामचंद्र शुक्ल ने व्याख्या की और ये बताया कि रामचंद्र शुक्ल के जो मध्यकालीन मध्य जो काव्य है रामचरितमानस, वो हमारे युग में भी किस तरह से प्रासंगिक है। इस तरह से जायसी की व्याख्या की उन्होंने। जायसी उनको बहुत प्रसिद्ध हैं अपने अवधी भाषा के लिए, भाषा प्रयोग के स्तर पर तुलसीदास से भी बेहतर रामचंद्र शुक्ल को जायसी लगते हैं और जायसी को बिल्कुल सूर की तुलसी की कोटि में स्थापित किया और यह माना कि जायसी जैसे कवियों, जो सूफी कवि थे, उन्होंने हिंदू घरों की कहानियों को लोक भाषा में सुनाकर जो हिंदू और मुसलमान को एक करने की कोशिश की, वह कबीर जैसे निर्गुण कवि भी नहीं कर पाए, जो जायसी के द्वारा संपन्न हुआ। तो जायसी की एक वो सामाजिक भूमिका वो इस तरह से मानते थे।
उन्होंने सूफी कवियों के बारे में लिखा है रामचंद्र शुक्ल ने कि इनकी रचनाओं के द्वारा हिंदू और मुसलमानों के बीच में भावात्मक संबंध स्थापित हुए और सूफी कवि जो हैं वो प्रेम की, पीर की व्यंजना करते थे और वो उन लोक कथाओं के आधार पर करते थे जो भारतीय, भारत के हिंदू घरों में प्रचलित थे। तो इनके वजह से मनुष्य के जो के भेद के जो बाहरी रूप रंग थे और जिस वजह से हम एक दूसरे में भेद करते थे, उसे ध्यान हटा और हम मतलब हिंदू और मुसलमान एक दूसरे को सामान्य भूमि पर अनुभव करने लगे। फिर पद्मावत की तारीफ़ की उन्होंने, पद्मावत को प्रेम का भी माना और कहा जो नायक है वह करुणा का भाव लेकर लोक रक्षार्थ, लोक के रक्षा हेतु कर्म क्षेत्र में प्रवृत्त भले ही नहीं होता है, लेकिन जितने विघ्न बाधा उसको राजा रत्नसेन को का सामना करना पड़ता है पद्मावती को प्राप्त करने और उसको लेकर वापस आने के लिए, वो उसके संघर्ष पथ पर ही आगे बढ़ने को दिखाता है। लोक रक्षा के लिए नहीं, जिस तरह से राम ने किया था, पर फिर भी राजा रत्नसेन, पद्मावती, इन लोगों का जो जीवन है वो विस्तृत कर्म क्षेत्र में प्रवृत्त होने का अवसर ही देता है नायक को। और जायसी और सूफी कवियों की जो सबसे अधिक सबसे बड़ी विशेषता जिसने रामचंद्र शुक्ल को प्रभावित किया, उनका प्राकृतिक वर्णन था। सूफी कवियों ने प्रकृति के साथ जिस तादाद में अनुभूति की व्यंजना की है वह मध्यकाल ही नहीं समूचे हिंदी साहित्य में दुर्लभ है, रामचंद्र शुक्ल ने कहा। और रामचंद्र शुक्ल ने विरह, नागमती के विरह वर्णन को हिंदी साहित्य में अद्वितीय कहा और उनकी वजह से ही आज नागमती का जो विरह वर्णन है वह विशेष अध्ययन की मांग करता है, विशेष आकर्षण का केंद्र बना। और लोगों ने जाना कि रत्नसेन और पद्मावती के अलावा एक रानी नागमती भी है, जिसके विरह वर्णन को शुक्ल जी ने अद्वितीय कहा है हिंदी में, और जिसमें सीता के ही भांति नागमती जो है उसका रानीत्व यानी रानी होने का जो गुण है वो छूट जाता है और महलों में रहने वाली रानी की जगह वो साधारण नारी की तरह वह मतलब अपने दुख को जाहिर करती है। वह कहती है कि पति मेरा नहीं है और बारिश में जो ये मेरा छत टपक रहा है उसको कौन ठीक करेगा। वो एक रानी का दुख नहीं था, वो एक सामान्य स्त्री का दुख था। तो उसी तरह शुक्ल जी ने कविता के विषय में, जायसी कविता के विषय में लिखा है कि वह लोक सामान्य की भावभूमि पर हमें खड़ा कर देती है। यह सामान्य भूमि, यह जो लोक सामान्य की भावभूमि है, शुक्ल जी के रचना की कसौटी है। इसी तरह से ये जो इनकी व्यवहारिक आलोचना है इन कवियों के माध्यम से, व्यवहारिक आलोचना का सबसे बड़ा उदाहरण जो है वो हिंदी साहित्य का इतिहास है, जहाँ उन्होंने कहा कि प्रत्येक देश का साहित्य जो है वह जनता की चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब होता है। यह निश्चित रूप से वह जो परंपरा चली आ रही थी जिसमें बालकृष्ण भट्ट ने ये बात कही कि साहित्य जनता के हृदय समूह का, का जो विकास है तो वो जो परंपरा चली आ रही थी उसी का विस्तार जो है रामचंद्र शुक्ल के यहाँ दिखाई पड़ता है और वो फिर वो आ, सारे कवियों का जो मूल्यांकन करते हैं वो उनकी जो व्यवहारिक आलोचना है उसका हिंदी साहित्य में आज तक के इतिहास में वो सबसे समृद्ध और सबसे श्रेष्ठ उदाहरणों में से एक है, जहाँ उन्होंने न सिर्फ तुलसी, जायसी और सूर को स्थापित किया बल्कि घनानंद जैसे कवियों को भी ढूंढ निकाला। ठाकुर जैसे कवि की तारीफ़ करते हैं, कबीर की, और उस तरह से कबीर की आलोचना तो वह नहीं करते हैं जिस तरह से तुलसीदास की करते हैं, पर कबीर के महत्व को भी वो अपने इतिहास ग्रंथ में रेखांकित करते हैं, उसको वो छोड़ते नहीं हैं। भले ही उतने प्रिय नहीं हैं कबीर <clears throat> रामचंद्र शुक्ल को। यह उनके जो व्यवहारिक आलोचना है वो उसके सबल पक्ष हैं, जो हिंदी साहित्य का इतिहास है, जो उन्होंने तुलसीदास के ऊपर लिखा, जो जायसी के ऊपर लिखा, जो सूरदास के ऊपर लिखा। हाँ, कुछ ऐसे भी बिंदु हैं जिस पर रामचंद्र शुक्ल नहीं लिख पाए, जो कुछ कहा जा सकता है कि जिस पर उनसे छूट गया या उन्होंने जानबूझकर नहीं लिखा, जैसे निराला, प्रेमचंद और कबीर पर की आलोचना उन्होंने उस तरह से नहीं की जिस तरह से अपेक्षित थी। पर हर <clears throat> आलोचक का अपना रुचि का क्षेत्र होता है और इसी के आधार पर वह आलोचना करता है, इसलिए हम यह और सब कुछ हम एक ही आलोचक से उम्मीद नहीं कर सकते। जैसे जो कबीर पर छूट गया रामचंद्र शुक्ल से शुक्ल से उसके उसकी उसको पूरा हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कर किया, या इतिहास के वो सारे पक्ष जो छूटे थे उसको दूसरे इतिहासकारों ने पूरा किया। <clears throat> तो बिल्कुल शुरू में ही जब हिंदी आलोचना का का विकास हो रहा था, उस समय रामचंद्र शुक्ल के द्वारा एक शुद्ध आलोचना के युग की शुरुआत रामचंद्र शुक्ल के द्वारा होती है। और वो इतने रामचंद्र शुक्ल की विशेषता थी कि वो, मैंने कहा कि पाश्चात्य के ही विद्वानों को लगातार पढ़ रहे थे। आप ये समझिए कि प्रिंसिपल ऑफ लिटरेरी क्रिटिसिज्म जो है आई ए रिचर्ड्स की किताब थी, वो बिल्कुल कुछ समय पहले आई थी और उसको ना सिर्फ रामचंद्र शुक्ल पढ़ते हैं बल्कि हिंदी साहित्य के संदर्भ में उनके विचारों को उद्धृत भी करते हैं। यह रामचंद्र शुक्ल की विशेषता थी। वाल्ट व्हिटमैन, जिसका अभी अनुवाद कुछ समय पहले लाल समकालीन कवि लालटू ने किया, कई पत्रिकाओं में छपा। अमेरिका के कवि थे Walt Whitman, William Dickinson, Cumming जैसे आधुनिक कवियों की प्रासंगिक समालोचना की रामचंद्र शुक्ल ने। न सिर्फ सिर्फ हिंदी के कवियों की, की आलोचना वो कर रहे थे। और <clears throat> छायावादियों द्वारा काव्य परंपरा का विकास नहीं करने का वो विरोध करते हैं। सदर पाठक और रामनरेश त्रिपाठी को वो सच्चा स्वच्छंदतावादी कवि कहते हैं। ये उनके अपनी रुचि का मामला था। इस तरह से द्विवेदी युगीन जो काव्य की सीमाओं को बताते हुए कहते हैं कि कल्पना का रंग भी बहुत कम या फीका रहता था। द्विवेदी युग की कविताओं में कल्पना का रंग भी बहुत कम या फीका रहता था और हृदय का वेग भी खुलकर व्यंजित नहीं होता था। अतः हिंदी कविता की नई धारा का प्रवर्तक जो है वह द्विवेदी युग <clears throat> के उन कवियों को उन्होंने माना जिसमें ये ये बातें थी, जैसे वो मैथिली शरण गुप्त और मुकुटधर पांडे की कविताओं में मानते थे कि कल्पना का रंग भी है और हृदय का वेग भी खुलकर स्पष्ट हुआ है। छायावाद से थोड़ी सी असहमति थी रामचंद्र शुक्ल की। वो मानते थे कि जो रविंद्रनाथ की कविताओं और बांग्ला कविताओं का जो रहस्यवाद है या अंग्रेजी के जो मतलब आंदोलन है या फैंटमासा शब्द से प्रभावित होकर जो छायावाद हिंदी में आया तो उससे उसके शिकायत थी और वो कहते थे कि जो छायावाद है उससे अर्थभूमि का और का विस्तार नहीं होता है वहाँ पर और विभाव पक्ष बिल्कुल शून्य या अनिर्दिष्ट है। रामचंद्र शुक्ल जो है विभाव पक्ष को बहुत महत्व देते थे और जब कुछ कवियों ने छायावाद के कुछ कवियों ने जब जीवन और जगत की सहज बातों को अपने कविताओं में लाया तो उसकी प्रशंसा भी करते हैं। शुक्ल जी छायावाद के बारे में उनका बहुत प्रसिद्ध विचार है कि शुक्ल जी जो है छायावाद को काव्य शैली मानते थे। इसलिए कि वो कहते थे इसके कथ्य वस्तु में किसी तरह की नवीनता नहीं है, तो काव्य युग मानकर, काव्य प्रवृत्ति न मानकर बिल्कुल मानते थे कि वो एक तरह की शैली है, तो इसी तरह से उसको युग नहीं मानते थे। इस तरह से अगर हम देखते हैं तो आ, उनके अगर मूल्यांकन किया जाए तो रामविलास शर्मा ने इस बात को बिल्कुल ठीक लिखा है कि हिंदी साहित्य में शुक्ल जी का वही महत्व है जो हिंदी साहित्य में उपन्यासकार प्रेमचंद या कवि निराला का है। और उनकी आलोचना की विशेषताओं को रेखांकित करते हुए आचार्य रामचंद्र शुक्ल और हिंदी आलोचना किताब में यह लिखा है रामविलास शर्मा ने कि बाह्य जगत और मानव जीवन की वास्तविकता के आधार पर सामंती साहित्य का विरोध किया और देशभक्ति और जनतंत्र की साहित्यिक परंपराओं का समर्थन किया रामचंद्र शुक्ल ने। और रामचंद्र शुक्ल की आलोचना साहित्य का एक मूल्यांकन करते हुए और उसके महत्व को समझाते हुए मुझे ये नामवर सिंह की यह उक्ति जो है या यह विचार जो है बहुत प्रिय है या मुझे बिल्कुल समीचीन प्रतीत होता है, जो नामवर सिंह ने लिखा कि हिंदी आलोचना केवल उनके लेखन से विश्व समालोचना के समकक्ष हुई, चाहे प्राचीन साहित्य हो चाहे आधुनिक। उनकी पकड़ इतनी मजबूत और दृष्टि इतनी मर्म भेदनी है कि वह चूकते नहीं। उनकी दृष्टि और उनके मूल्यांकन से मतभेद हो सकता है, किंतु कोई कवि या साहित्यकार यह कहने का साहस नहीं कर सकता कि शुक्ल जी ने उसकी आलोचना बिना समझे की है। यह बहुत बड़ी बात है। आज जहाँ पर लोग कहते हैं कि मैंने आपकी कविता देखी, मैंने यह किताब मैंने यह किताब देखी या यह कहानी देख, यह इस कहानी को देखा है, इस कविता को देखा है। तो देखने की परंपरा है, पढ़ने की परंपरा नहीं है। रामचंद्र शुक्ल उस परंपरा के आलोचक हैं जहाँ लोग पढ़ते थे और गंभीरता से समझते हुए अपने जो उनको विचार मालूम पड़ते थे उसको प्रकट करते थे। तो रामचंद्र शुक्ल से आलोचना के, विशुद्ध आलोचना के युग की शुरुआत होती है। धन्यवाद।